नर्वदे हर साथियो इस निहा नर्वदेश वर सीवलिंग आर्ट में एक बार फिर से में रवी आप सबी सीव भक्तों का तहे दिल से स्वागत करता हूँ दोस्तो आज मैं आपको नर्वदेश वर सीवलिंग के दर्सन करवा रहा हूँ जो की त्रिपुंड धारी है त्रिपुंड धारी मतलब भगवान सीव के मस्तक पर त्रिपुंड के आकरती बनी हुई है यह मा नर्वदाजी के पत्तर है और इसमें जो त्रिपुंड लगे हुए है नेचुरल लुप से निकले हुए है तो बहुती सुन्दर प्राकरति एक त्रिपुंड धारी नर्वदेशोर सीवलिंग इन सीवलिंगों का साइज है तीन इंच और चार इंच के अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सस्काइब नहीं किया है तो चैनल को सस्काइब कर दे बेल आइकन प्रेस करना ना भूले वीडियो को लाइक करके एक प्यार अपना जरूर दिखाए देखिए मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके दोस्तो आप यहाँ वाला सीवलिंग देखिए एक त्रिपुंड के अकरति बनी है इस शिवलिंग में किस प्रकार से बहुती सुंदर त्रिपुंड धरी है नरव्दे शिवलिंग है त्रिपुंड के आकरति बनी है 4 इंच का नरव्दे शिवलिंग है और उसकी योनी बे से वह भी नरवदा से बनी गई है जो के 8 इंच गी है, तो भोती खुप सुरात, भोती सुन्दर यहां नर्वदेश्वर सिवलिंग, एक और इसके साथ देखिए आप एक 4 इंच का नर्वदेश्वर सिवलिंग देख लीजिए, भोती सुन्दर यहां भी 4 इंच का, नर्वदेश्वर सिवलिंग, बना है जिसमें आप देख सकते हो तीनों ही दोनों तीन इंचे के नर्वदेशोर सिवलिंग है त्रिपुंड धारी और दोनों की जलदारी है वो भी नर्वदा हिस्टोन ओरीजिनल नर्वदा हिस्टोन से बनाई गई है ग्रीन पत्थर से जो की ग्रीन पत्थर है देख सकते तुढ़ें कि देखिए, तीन इंचे का त्रिपूंड धारी नर्वेडी शिवलिंग। बहुती सुन्दर है। और दुल्ला मैं high तीन इंचे का आगे देखिए सातियो। है जो यह तीन इंचे का हरी नर्वेडी सुल्ग। पह्तार धारी जहां है। तो दोस्तो वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दे अगर आपको औरिजनल नर्वदेश्वर सीवलिंग चाहिए तो कॉंटेक्ट करे आपको इन सीवलिंगों के साथ देखे नंदी भी मिल जाएगा नंदी आपको ब्लेक चाहिए तो ब्लेक मिलेगा अगर वाइट चाहिए तो वाइट मिल जाएगा नर्वदेयार हरर महाद्यो श्री सिवाय नमस्तव्यम